Nagpur में पुलिस ने पाँच ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया जो शराब के आदी लोगों को हैंड सैनिटाइजर बेचने की कोशिश कर रहे थे। पुलिस ने इन लोगों के पास से 46 बोतल सैनिटाइजर की जब्त की। लॉकडाउन की वजह से शराब की दुकानें भी बंद हैं, जिसकी वजह से नशे के आदी लोगों ने अल्कोहल वाला सैनिटाइजर पीना शुरू कर दिया है। सैनिटाइजर में 70 प्रतिशत तक अल्कोहल होता है। गिरफ्तार किए गए सभी पाँचों आरोपी नशे के आदी लोगों को अपना शिकार बनाते थे।
फोर्टी परसेंट अल्कोहल होती है। इस वजह से ये शरीर के ऊपर बहुत बड़े घातक दुष्परिणाम कर सकते हैं और उसमें पेशेंट को सांस लेने की दिक्कत आ सकती है, हार्ट के ऊपर प्रेशर आ सकता है, उनका लीवर डैमेज हो सकता है, किडनी डैमेज हो सकती है, उनकी आंखों की नज़र जा सकती है, यहाँ तक कि पेशेंट कोमा में जाके ब्रेन ब्रेन डैमेज होके मृत्यु भी पा सकता है।
दिल्ली के चिला गांव में रहने वाले लोग पीने के पानी के लिए उसकी कमी से जूझ रहे हैं। लॉकडाउन के दौरान भी ये लोग सुबह से ही पानी के लिए सड़क पर पहुंच जाते हैं
और टैंकर के इंतजार में खड़े हो जाते हैं। इलाके के लोगों ने बताया कि पानी के लिए इन लोगों को घंटों इंतजार करना पड़ता है।
तीन घंटा कम से कम तीन चार घंटा सात बजे के लाइन में लगे हुए हैं पानी के लिए।
हालांकि पानी लेने पहुंचे सभी लोग चेहरे पर मास्क लगाए हुए नजर आए। साथ ही उन्होंने सोशल डिस्टेंसिंग का भी पालन किया। सभी लोग एक लाइन में खड़े रहे और अपनी बारी आने पर ही पानी लिया।
कोरोना संकट के बीच यूपी के हमीरपुर में एक डॉक्टर ने अनोखे अंदाज में अपनी शादी की सालगिरह मनाई। अपनी शादी की सालगिरह के मौके पर सरकारी अस्पताल के डॉक्टर ने अपनी पत्नी के साथ मिलकर सफाई कर्मियों को फूल माला पहनाया, उनका स्वागत किया। यही नहीं, डॉक्टर ने सफाई कर्मियों को रिटर्न गिफ्ट देते हुए उन्हें राशन के पैकेट और मिठाइयां भी बांटी, जिसके बाद लोग डॉक्टर सुरेश की तारीफ कर रहे हैं। हरियाणा के करनाल में कोरोना से जंग जीतकर लौटी एक नर्स का उसके घर और मोहल्ले के लोगों ने फूल माला पहनाकर स्वागत किया। कोरोना के मरीज का इलाज करने के दौरान मीनू नाम की नर्स भी पॉजिटिव हो गई थी। अब करनाल में कोई भी कोरोना का मरीज नहीं है और जिन दो लोगों का इलाज चल रहा था उनकी रिपोर्ट नेगेटिव आने पर उन्हें अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया है।
पहनाकर उनका स्वागत किया जा रहा है। यहाँ पर उनके मुंह भी मीठा किया जा रहा है और फूलों की वर्षा उन पर की जा रही है। पूरी कॉलोनी इस समय खुश है, पूरा करनाल जिला खुश है, क्योंकि राहत की खबर है, क्योंकि ये करनाल के अंदर ये मरीजों का इलाज भी करते हैं।
अब तक करनाल में छह मरीज सामने आए थे, जिनमें से एक की इलाज के दौरान मौत हो गई, जबकि पांच लोग ठीक होकर घर जा चुके हैं। जम्मू कश्मीर के राजौरी में कोरोना का एक और मरीज सामने आया। कोरोना पॉजिटिव लड़का कश्मीर से लौटा था। लड़के की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद उसे क्वारंटीन सेंटर भेज दिया गया है। तो आपको बता दें, दरअसल ये लड़का जो था वो जम्मू कश्मीर के राजौरी में कोरोना का एक और मरीज सामने आया। कश्मीर से ये लड़का जो है लौटा था और लड़के की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद उसे क्वारंटीन कर दिया गया है। पवन हमारे साथ हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं। पवन, ये लड़का जो है कितने लोगों के संपर्क में आया, फिलहाल कितने लोगों को एहतियात के तौर पर भी क्वारंटीन किया गया है?
देखिए, ये कश्मीर में मजदूरी का काम करता था और दो दिन पहले वहां से लौटा हुआ था और प्रशासन को इसका पता था, तो इसको पहले से ही आइसोलेट किया गया था, इसको रखा गया था सेंटर में और सैंपल लिए गए थे। अब इसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। उसके बाद ज्यादा एहतियात बरती जा रही है कि किन किन लोगों से मिलकर आया, किन के संपर्क में रहा है। बता दें कि रजौरी पहले कोरोना मुक्त हो चुका था, तीन मरीज थे, तीनों ठीक हो चुके थे, लेकिन बीती रात एक और केस रजौरी में आया है, जिससे एक मरीज जिला रजौरी में फिर पॉजिटिव हुआ है।
जी। दिल्ली के द्वारका में डीसीपी दफ्तर के परिसर में पुलिसकर्मियों ने 2000 लोगों के लिए खाना बनाया। कंस्ट्रक्शन साइट पर काम करने वाले मजदूरों के लिए पुलिस की तरफ से खाना बनाया गया और 2000 लोगों में बांटा गया। डीसीपी दफ्तर के स्टाफ की ओर से 2000 लोगों के लिए सब्जी बनवाई गई और गुरुद्वारे से 10,000 रोटियां मंगवाकर गरीब और जरूरतमंद लोगों में बांटी गई।
कोरोना वायरस के खतरे से जूझ रहा केन्या अब टिड्डियों के जबरदस्त हमले से बेहाल है। केन्या समेत अफ्रीका के कई देशों में इस साल टिड्डियों का बड़ा हमला हुआ था, लेकिन केन्या में कोरोना वायरस के खतरे के बीच टिड्डियों ने दोबारा हमला कर दिया। इस हमले की वजह से वहां हर तरफ टिड्डियां ही टिड्डियां नजर आने लगी। जमीन पर तो जैसे टिड्डियों की चादर सी बिछ गई। करोड़ों की तादाद में टिड्डियों के उड़ने की वजह से दिखाई देना भी मुश्किल हो गया। टिड्डियों के इस जबरदस्त हमले की वजह से वहां एक बड़े इलाके में फसल के बर्बाद होने का खतरा पैदा हो गया। बताया गया कि दोबारा हमला करने वाली टिड्डियों का आकार पहले से बड़ा है और उन पर दवाओं के छिड़काव का भी खास असर नहीं हो रहा है। कई जगहों पर छोटे विमानों के जरिए भी दवाओं का छिड़काव किया गया।
जोधपुर में लॉकडाउन के बीच मुश्किल हालात से जूझ रहे गांव वालों की मदद के लिए सीआरपीएफ के जवान सामने आए। जोधपुर के गांवों में सीआरपीएफ की तरफ से राशन बांटने का काम शुरू किया गया। खास बात यह रही कि इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का भी खास ध्यान रखा गया। इसके अलावा सीआरपीएफ के डॉक्टरों की तरफ से गांव वालों की थर्मल स्क्रीनिंग भी की जा रही है ताकि कोरोना के संदिग्ध मरीजों की पहचान की जा सके।
आज इस गांव में जो सामग्री वितरण की जा रही है ताकि जो ये महामारी फैली है तो उसको हंसते हंसते फाइट किया जाए। गो कोरोना गो, सीआरपीएफ सदा जय, भारत माता की जय।
एक्टर एजाज खान को मुंबई पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। एजाज खान पर मीडिया और मीडिया कर्मियों के खिलाफ सोशल मीडिया पर अभद्र शब्दों के इस्तेमाल का आरोप है। इतना ही नहीं, एक्टर एजाज खान मोदी सरकार पर भी पिछले कुछ दिनों से लगातार अभद्र शब्दों के साथ तंज कस रहे थे। एजाज खान के खिलाफ मुंबई के खार पुलिस स्टेशन के में मामला दर्ज किया गया है। दिल्ली के पास ग्रेटर नोएडा में लॉकडाउन तोड़ने वालों पर पुलिस ने ड्रोन कैमरों की मदद से निगरानी बढ़ा दी ताकि लोग घरों से बाहर न निकलें और कोरोना वायरस को फैलने से रोका जा सके।
और इसके लिए गश्त पर निकली पुलिस ने ड्रोन का सहारा लिया। ड्रोन की मदद से इलाके की सड़कों और मकानों की निगरानी की गई। निगरानी के दौरान ऊंची ऊंची इमारतों और शहर की सड़कों पर दौड़ रही गाड़ियों की तस्वीरें भी रिकॉर्ड हुई। लेकिन कुछ सड़कें ऐसी भी दिखीं जिन पर एक भी गाड़ी नहीं चल रही थी। वहां पूरी तरह सन्नाटा पसरा दिखा। इस बीच सड़कों पर कुछ पुलिस वाले भी दिखे जो लोगों से घरों में रहने की अपील कर रहे थे।
अकारण ना घूमे, मुंह पर मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंस का पालन करें।
बिहार के मोतिहारी में आरएसएस के कार्यकर्ता भी लोगों की मदद के लिए सामने आए। आरएसएस के कार्यकर्ता जरूरतमंदों तक खाने का सामान और राशन पहुंचा रहे हैं। स्थानीय स्तर पर आरएसएस की तरफ से पहले इलाके का सर्वे किया जा रहा है, फिर जिन लोगों को जरूरत है उन तक चावल, गेहूं और दूसरे जरूरी सामान पहुंचाए जा रहे हैं।